इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद।
Israel is striking back on Iran this evening following an attack from Tehran earlier this month.
The Israeli military says it's conducting precise strikes against military targets in Iran.
Israel is striking Iran tonight. It's in retaliation for Iran's attack earlier this month.
Israel ने ईरान के मिसाइल हमले का जवाब उसने दे दिया है। आज सुबह इज़राइल के फाइटर जेट्स ने ईरान में घुसकर उसके कई ठिकानों पर बमबारी की है, जिसमें Tehran भी शामिल है। सवाल उठ रहे हैं कि मिडिल ईस्ट में अब आगे क्या होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, जिस दिन ईरान ने इज़रायल पर मिसाइल अटैक किया था, उसी दिन यह तय हो गया था कि इज़रायल जवाबी हमला करेगा और जरूर करेगा। और आज सूरज उगने से पहले ईरान के कई इलाके इजरायली फाइटर प्लेन्स की गरज के साथ साथ धमाकों की आवाजों से दहल उठे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इज़रायल ने यहां कैसे और कहां-कहां हमले किए हैं। यह भी बताऊंगा कि इन हमलों से ईरान को कितना और कैसा नुकसान हुआ है और क्या अब ईरान फिर इज़रायल पर काउंटर अटैक करेगा क्या। इसके साथ ही इज़रायल के इस हमले के पीछे अमेरिका के रोल के बारे में भी आपको बहुत डिटेल जानकारी दूंगा। ये फाइटर जेट देखा आपने, ये इज़रायल के फाइटर जेट थे जिन्होंने बीती रात जॉर्डन के एयर स्पेस से होते हुए ईरान पर हमला किया था। जब ये इजरायली फाइटर जेट्स ईरान पहुंचे थे तब की तस्वीर देखिए। आसमान में ये जो चमकते हुए ब्लास्ट हो रहे हैं वो ईरानी एयर डिफेंस की मिसाइलों के हैं। ये मिसाइलें इजरायली फाइटर प्लेन्स को निशाना बनाने की कोशिश कर रही थी। तो बीती रात इज़रायल ने 1 अक्टूबर को ईरान के मिसाइल अटैक का जवाब दे दिया। 1 अक्टूबर को ईरान ने इज़रायल पर लगभग 200 मिसाइलें दागी थी, drone भी दागे थे। लेबनान में हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह के मारे जाने से बौखलाए ईरान ने इज़रायल पर मिसाइलें फायर की थी और तभी से इज़रायल के काउंटर अटैक की उल्टी गिनती चालू हो गई थी। और वो उल्टी गिनती आज सुबह तब पूरी हो गई जब इज़रायल के सैकड़ों फाइटर जेट्स ने ईरान पर बम बरसाने शुरू कर दिए। इज़रायल का कहना है कि उसने ईरान के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पर बिल्कुल प्रिसाइज अटैक किया है, बिल्कुल सटीक हमला किया है। और ये ईरान को न केवल उसके मिसाइल हमले का जवाब है, बल्कि एक चेतावनी भी है, एक वार्निंग भी है।
कोड नेम था डेज ऑफ रिपेंटेंस, यानी पश्चाताप के दिन, और ये पश्चाताप का दिन था ईरान के लिए, इज़रायल पर किए गए मिसाइल अटैक का पश्चाताप। शुक्रवार और शनिवार की दरमियानी रात इज़रायल के अलग-अलग एयरबेसेस से 100 से ज्यादा फाइटर जेट्स ने ईरान के लिए उड़ान भरी थी। इज़रायल में तब रात के 2:30 बजे थे। सुबह करीब 5 बजे ये जहाज 2000 किलोमीटर का सफर तय कर ईरान पहुंच चुके थे और वहां अपने टारगेट्स पर बमों को बरसा रहे थे। चौंकाने वाली बात तो यह है कि ईरान से पहले इज़रायल ने सीरिया के रडार स्टेशंस को टारगेट किया ताकि उसके इस ऑपरेशन की भनक ईरान को न लग पाए।
I can now confirm that we have concluded the Israeli response to Iran's attack against Israel. We conducted targeted and precise strikes on military targets in Iran, thwarting immediate threats to the State of Israel. The Israel Defense Forces has fulfilled its mission.
Israel के मुताबिक उसके फाइटर जेट्स ने ईरान के 20 ठिकानों को टारगेट किया है, जिसमें मिसाइल और ड्रोन प्रोडक्शन साइट्स भी शामिल हैं। इज़रायल के लड़ाकू जहाजों ने ईरान के तेहरान, कराज, इस्फहान और शिराग में बम बरसाए हैं। इज़रायल का कहना है कि उसने ईरान के न्यूक्लियर साइट्स, रिफाइनरीज और पेट्रोलियम भंडार को इसलिए निशाना नहीं बनाया क्योंकि इससे लड़ाई के और ज्यादा भड़कने का खतरा था। आईडीएफ चीफ इस ऑपरेशन को कैंप रॉबिन के अंडरग्राउंड कमांड सेंटर से कमांड कर रहे थे। इस हमले के बाद इज़रायल ने ईरान को चेतावनी दी है कि अगर उसने फिर से इज़रायल पर हमला किया तो अंजाम इससे भी ज्यादा बुरा होगा।
If the regime in Iran were to make the mistake of beginning a new round of escalation, we will be obligated to respond. Our message is clear. All those who threaten the State of Israel and seek to drag the region into wider escalation will pay a heavy price. We demonstrated today that we have both the capability and the resolve to act decisively, and we are prepared on offense and defense.
ईरान में आज सुबह जो है वो मिसाइल्स और बम धमाकों की आवाज के साथ आज सुबह की शुरुआत हुई। आसमान में गरजते लड़ाकू जहाज और इंटरसेप्टर मिसाइल की चमक साफ सुनाई और दिखाई दे रही थी। इस एयर स्ट्राइक में ज्यादा वक्त नहीं लगा। इज़रायल के फाइटर प्लेन्स कुछ ही मिनटों में अपने जो काम को, अपने मिशन को अंजाम देकर गायब हो गए।
ईरान पर हमले की खबर आग की तरफ फैल गई। तेहरान टाइम्स ने रात के तीन बजकर दस मिनट पर तेहरान के कई इलाकों में धमाकों की खबर दी। शुरुआत में ईरान ने दावा किया कि सब कुछ ठीक है और इज़रायल के हमलों से कुछ खास नुकसान नहीं हुआ है। उसके रिफाइनरी, उसके एयरपोर्ट सब सही सलामत है। इसके साथ ईरान ने यह भी दावा किया कि उसके एयर डिफेंस ने इजरायली हमले को बुरी तरह नाकाम कर दिया है। हालांकि बाद में यह भी बताया गया कि इजरायली हमले में 2 ईरानी फौजी मारे गए हैं।
वहीं रिसर्चर और एंटरप्रेन्योर डॉक्टर एली डेविड ने ट्वीट कर यह दावा किया कि इज़रायल की एयर स्ट्राइक में ईरान को रूस से मिले एयर डिफेंस सिस्टम एस फोर और एस थ्री हंड्रेड भी तबाह हो गए हैं। हालाँकि इस बारे में ना तो इज़रायल ने अब तक कोई दावा किया है, ना ही ईरान की तरफ से ऐसा कोई बयान आया है और ना ही इस खबर में कोई पुख्ता जानकारी है कि ईरान को रशिया ने एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम दिए थे।
और ये इज़राइल की जो मिलिट्री है उन्होंने आज कहा कि आज तकरीबन सुबह दो बजे के करीब, यानी कि रात दो बजे के करीब इज़राइल ने जो पिछले महीने ईरान ने हमला किया था उसका हमने बदला ले लिया है। अब ज़ाहिर बात है सिचुएशन एस्केलेट हो रही है मिडल ईस्ट के अंदर और और इज़राइल की जो मिलिट्री है उसने अभी अपने टारगेट कंप्लीट नहीं किए थे। तो ईरान की हुकूमत ने ये कहा है कि वो एक प्रोपोर्शनल रिएक्शन देंगे इस हमले का। सो ईरानी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है कि बहुत सारी जगहों पे एक्सप्लोजन्स हुए हैं इन द वी आवर्स ये इस टाइम पे, और इज़राइल की जो हुकूमत है वो भी ये कह रही है कि जनाब हमने अपना ऑपरेशन कंप्लीट कर लिया है। ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है मुझे नहीं पता उसका कितना कामयाब है, उसकी क्या कैपेबिलिटी है, लेकिन अगर उन्होंने अटैक रोक लिए तो ये बहुत बड़ी बात है।
देखिए दोस्तों, अब तक जो खबरें सामने आई हैं, जो मीडिया में अवेलेबल हैं, उसके हिसाब से ये बात तो सही लग रही है कि इज़रायल ने इस हमले में ईरान को कुछ खास नुकसान नहीं हुआ है, ईरान को कुछ खास ज्यादा नुकसान नहीं उठाना पड़ा है। तो क्या वाकई इज़रायल का यह हमला केवल एक दिखावा भर था, बस ये बताने के लिए कि उसने ईरान के मिसाइल हमले का जवाब दे दिया है? दोस्तों, ये बहुत समझने वाली बात है, ये थोड़ी बारीक सी बात है कि इस तरह की सिचुएशन में जब कोई छोटी लड़ाइयों के बीच एक बड़ी लड़ाई का भी खतरा मंडरा रहा हो, तो इस तरह के हमले करके एक मैसेज देना भी एक टैक्टिकल मूव माना जाता है। समझ रहे हैं आप? और इज़राइल ने तो वैसे ही बयान दिया है कि उसने ईरान के किसी रिफाइनरी को नुकसान नहीं पहुंचाया, किसी न्यूक्लियर साइट को टारगेट नहीं किया। अब सवाल उठता है कि क्या ईरान फिर इज़राइल पर हमला करेगा? फिलहाल ये कहना मुश्किल है, लेकिन कई मुस्लिम देश इज़राइल पर हुए इस हमले के विरोध में जरूर आ गए। सऊदी अरब, ओमान, कतर, जॉर्डन, मलेशिया ने इज़राइल के इस हमले की निंदा की है। पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ ने भी ट्वीट कर इज़राइल के इस हमले को लड़ाई भड़काने वाला करार दिया है। वहीं यूएस और यूके ने ईरान को साइकिल ऑफ फाइटिंग को रोकने की सलाह दी है। अब ईरान जवाबी हमला करता है या नहीं यह तो नहीं पता, लेकिन उसने इज़राइल के हमले का जवाब देना अपना हक बताया है।
लेकिन इस सिलसिले, इस सारी की सारी जंग के अंदर ईरान इसराइल को अपर हैंड है। उसकी वजह यह है कि ईरानी जितनी भी रेजिस्टेंस फोर्सेस जिन्हें वो कहते हैं या जो वेस्ट उन्हें प्रॉक्सीज कहता है, वो सारी की सारी अंडर अटैक है। ठीक है, उनके लिए मुश्किलात हैं इस वक्त। अब ईरान कैसे हमला करेगा, क्या करेगा? अमेरिका ऑलरेडी इस वॉर के अंदर आ चुका है। इसराइल जो है वो अपना हिजबुल्लाह के ऊपर जो अपना असॉल्ट है उसको इंटेंसिफाई कर रहा है, उसकी शिद्दत को बढ़ा रहा है, एयर स्ट्राइक भी लेबनान में कर रहा है, सारा कुछ कर रहा है। और मुझे मैं अगर इसको कहूँ इज़राइल की जो मिलिट्री कह रही है कि उन्होंने अपने टारगेट कंप्लीट कर लिए ईरान के अंदर, जहाँ जहाँ वो मिसाइल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ थी वहाँ पे हमला किया है, कोई सरफेस टू एरियल इक्विपमेंट था उस पर हमला किया है, और अब वो कह रहे हैं कि ईरान गलती ना करे, अगर ईरान ने गलती की तो हम दोबारा करेंगे।
और अगर ईरान फिर से इज़रायल पर हमला करता है तो फिर बात बिगड़ जाएगी दोस्तों। वैसे आपको ये भी बता दूं कि इज़रायल का काउंटर अटैक बहुत पहले हो गया होता। आपको याद होगा कि कुछ दिनों पहले ही ये खबर आई थी कि भाई ईरान पर जो इज़रायल के हमले का प्लान है वो लीक हो गया। हो सकता है कि अगर ये प्लान लीक ना हुआ होता तो इज़रायल पहले ही ईरान पर हमला कर चुका होता, या ये भी हो सकता है कि इज़रायल ने जानबूझकर प्लान लीक करवाया कि तैयारी उस प्लान के मुताबिक हो, हमला हमला करने का प्लान दूसरा हो। हालांकि इज़रायल को जानने वाले मानते हैं कि इज़रायल की एक ये चाल भी हो सकती थी। तो उन्नीस सौ सड़सठ में जो सिक्स डे वॉर हुई थी उस दौरान भी इज़रायल ने इसी तरह का झांसा देकर अचानक इजिप्ट, सीरिया और जॉर्डन पर हमला कर दिया और आपको पता है कि क्या हुआ उसमें। तो अब मैं आपको बताता हूं कि इस हमले में अमेरिका का क्या रोल रहा, बहुत जरूरी है ये समझना।
ये दुनिया जानती है कि अमेरिका हर जगह डबल गेम खेलता है। वो एक तरफ खुलकर इज़रायल को सपोर्ट करता है तो दूसरी तरफ अरेबियन कंट्रीज के साथ भी तालमेल बिठाकर चलना चाहता है। तो अमेरिका जानता था कि अगर इज़रायल ने ईरान पर हमला किया तो अरेबियन कंट्रीज हर हाल में उसके खिलाफ खड़ी हो जाएंगी और ये अमेरिका के लिए ठीक नहीं होगा। लेकिन इज़रायल ईरान पर हमले के लिए अड़ा हुआ था, इसलिए इज़रायल के इस हमले से पहले अमेरिका ने अपना एक स्पेशल मिशन शुरू किया। पिछले सोमवार को ही US secretary of states Antony Blinken Middle East के दौरे पर रवाना हुए थे। ब्लिंकन कतर और सऊदी अरब के साथ साथ इज़रायल भी गए थे और वहां इज़रायल हमास की लड़ाई के साथ साथ ईरान के साथ बढ़ते तनाव पर भी बात की और उनके मिडिल ईस्ट से लौटते ही इज़रायल ने ईरान पर यह हमला कर दिया। तो ऐसा माना जा रहा है कि ब्लिंकन ने इस हमले से पहले सऊदी अरब और कतर को कॉन्फिडेंस में लिया होगा और ये भरोसा दिया होगा कि इज़रायल का हमला बड़ा हमला नहीं होगा, और हुआ भी ऐसा ही। अब बीबीसी की इस रिपोर्ट को ही देख लीजिए। रिपोर्ट बता रही है कि ईरान पर किया गया हमला ये बता रहा है कि इज़रायल ने अमेरिका की दी हुई चेतावनियों पर ध्यान दिया है।
तो अगर वाकई ऐसी ही बात है तो फिर ईरान इस हमले का काउंटर नहीं करेगा। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं, इज़रायल गाजा पट्टी के अलावा लेबनान में भी घुस चुका है। वहां भी हिजबुल्लाह के खिलाफ उसके ऑपरेशंस लगातार जारी हैं। हिजबुल्लाह ईरान बेस्ड आतंकी ग्रुप है। हमास और हूतीस का भी ऐसा ही सीन है। उसके ज्यादातर हथियार ईरान मेड हैं। तो भले ही ईरान और इज़रायल सीधे आमने सामने ना आए, लेकिन हिजबुल्लाह, हमास और हूतीस के जरिए ईरान इज़रायल पर हमले जारी रखेगा। यानी मिडिल ईस्ट में जो ये आग जल रही है ये फिलहाल तो बुझने वाली नहीं है। तो दोस्तों आज का ये आपको वीडियो कैसा लगा, डिटेलिंग कैसी लगी, कमेंट करके हमें जरूर बताइए और साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए।
चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमारा हौसला बढ़ता रहे और ये बिल्कुल फ्री है, इसके पैसे नहीं लगते हैं सब्सक्राइब करने के। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, वरना जो वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगी, उसकी सूचना आप तक नहीं पहुंचेगी। तो ज़रूर से बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।